नमस्कार दोस्तों, आज हम आज हम आपके लिए एक नई कहानी लिख रहे हैं, भिखारी और राजा की कहानी। एक गांव में सुझेल नामक एक भिखारी रहता था। एक दिन वो भीख मांगने के लिए एक शहर की ओर चल पड़ा। उसका सोचना था कि जो कुछ भी मिल जाए उस पर अधिकार कर लेना चाहिए। एक दिन वह राजपथ पर बढ़ा जा रहा था। एक घर से उसे कुछ अनाज के दाने दिए गए। वह आगे बढ़ा और मुख्य मार्ग पर आ गया। अचानक उसने देखा कि नगर का राजा रथ पर सवार होकर उस ओर आ रहा है। वह सवारी देखने के लिए खड़ा हो गया, बट यह क्या, राजा की सवारी उसके पास आकर रुक गई। राजा रथ से उतरा और भिखारी के सामने हाथ पसार कर बोला, मुझे कुछ भीख दो, देश पर संकट आने वाला है और पंडितों ने बताया है कि आज मार्ग में जो पहला भिखारी मिले उससे भीख मांगे तो संकट टल जाएगा, इसलिए मना मत करना। भिखारी हक्का बक्का रह गया। राजा देश के संकट को टालने के लिए उससे भीख मांग रहा है। भिखारी ने झोली में हाथ डाला तो उसकी मुट्ठी अनाज से भर गई। उसने सोचा, इतना नहीं दूंगा। उसने मुट्ठी थोड़ी ढीली की और अनाज के कुछ दाने भरे, किंतु फिर सोचा कि इतना भी दूंगा तो मेरा क्या होगा। भिखारी घर पहुंचकर पत्नी से बोला, आज तो अनर्थ हो गया, मुझे भीख देनी पड़ी, पर न देता तो क्या करता। पत्नी ने झोली को उल्टा किया तो उसमें एक सोने का सिक्का निकला। यह देखकर भिखारी पछताकर बोला, मैंने राजा को सभी कुछ क्यों न दिया। यदि मैंने ऐसा किया होता तो आज मेरी जीवन भर की गरीबी मिट जाती। इस कहानी से हमें ये उपदेश मिलता है कि हमें सदा ही दान करते रहना चाहिए। बिकॉज जो लोग अपनी आय का कुछ हिस्सा दान कर देते हैं, उन्हें एक न एक दिन दान किए हुए हिस्से का कई गुना फल प्राप्त होता है।